अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली. उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम आप लोगों के लिए डोनट की रेसिपी लेकर आए हैं। आप लोग डोनट जो है वो बेकरियों से ख़रीदेंगे, अब आप लोग ख़ुद उसको घर में बनाएंगे और बहुत ही आसान तरीके से और बिल्कुल बेकरी स्टाइल के बनाएंगे। तो चले चलते हैं स्टेप वन की तरफ। यहाँ पे मैंने आधा कप जो था वो नीम गर्म पानी ले लिया था। वन टीस्पून मैंने यहाँ पे चीनी ले ली थी। चीनी हमने बहुत दरमियानी रखनी है, ठीक है। तो वन टीस्पून हमने यहाँ पे यीस्ट ले ली थी, ठीक है। अब हम इनको डाल देंगे पानी के अंदर और इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो है हमने इसको साइड पे तकरीबन 10 मिनट के लिए रख देना है, ठीक है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, चीनी भी मिक्स हो जाएगी क्योंकि पानी जो था वो पहले से नीम गर्म ही था। अब हम इसको रख लेते हैं साइड पे।
तक अच्छी तरह ताकि राइज़ हो जाए।
हम्म बिल्कुल, अब हम इसको साइड पे रख लेते हैं।
अब एक बोल ले लेंगे और इसमें हम एक कप जो है इसमें मैदा डाल देंगे। मैदा डालने के बाद हम इसमें एक टीस्पून जो है वो ऑयल का डाल लेंगे। ऑयल को हम अच्छी तरह से प्लेट से साफ़ कर लेंगे ताकि हमारी कोई चीज़ भी ज़ाया ना हो। इसके बाद हम थोड़ा सा नमक लेंगे और इसमें मिक्स कर लेंगे। इसे पहले चम्मच की मदद से हम आहिस्ता आहिस्ता सब चीज़ों को, तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो हमारे पास पानी, ईस्ट का पानी है, उसे हम थोड़ा थोड़ा डाल के मैदे के अंदर उसे हम आहिस्ता आहिस्ता गूंद लेंगे। और हमने जो डो है इसको बहुत ज़्यादा सख्त नहीं बनाना, हमने इसे ज़रा नरम ही रखना है क्योंकि ताकि हमारी जो डोनट है वो बहुत मज़ेदार से अच्छे से बने, अंदर उसका जाल वगैरह अच्छा सा आ जाए।
हाँ, बहुत ही हमने सॉफ्ट सॉफ्ट बनाने हैं, बिल्कुल वैसे जैसे कि आप लोग बेकरियों में खाते हैं। अब आप लोग वही बेकरी स्टाइल के जो है वो घर में बनाएंगे और बहुत ही आसान तरीके से, और आप लोगों को बहुत बहुत अच्छा भी लगेगा। अब हमने इसकी बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट सी डो बना लेनी है अच्छे से। हमने सारे बाउल को जो है वो क्लियर कर लेना है। यहाँ पे सॉफ्ट सी जो डो थी वो हमारी तकरीबन तैयार हो गई थी। हम आधे घंटे के लिए इसको रेस्ट दे देंगे, ठीक है। फिर मुलाकात होती है आधे घंटे के बाद।
अब जो हमारी डो है वो बहुत अच्छे से राइज़ हो चुकी है, नरम हो चुकी है। ये देखें, मैं आपको पेड़ा बना के दिखाती हूँ। और इससे हमने पेड़े बना लेने हैं, आपकी मर्ज़ी है आप छोटे बनाएं या बड़े बनाएं। तो मैंने चार जो है चार पांच पेड़े ले लिए थे और उनको थोड़े थोड़े से साइज़ के बना लिए थे, कुछ बड़े और कुछ छोटे,
हमने जो थे ना चार पांच पेड़े ले लिए थे और थोड़े डिफरेंट स्टाइल्स के हमने बना लिए थे। कुछ हमने छोटे बना लिए थे, कुछ हमने दरमियाने और कुछ बड़े बना लिए थे, ठीक है।
ताकि आप अपनी मर्ज़ी से अपने हिसाब से जिस तरीके से आप खाना चाहें, छोटा खाना चाहें या बड़ा खाना चाहें, आप उसी तरीके से बना लें।
बाकी आप अगर आप बराबर भी बनाना चाहते हैं तो आप उसी हिसाब से पेड़ा ले लीजिएगा।
अगर आप बराबर बनाना चाहते हैं तो आप इसको पूरे को ना रोटी की तरह बेलन पे ना बेल लें और फिर गिलास की मदद से ना आप इसको एक इक्वल साइज़ के काट लें।
हम्म, अब हम जो है ना इसको हल्का सा बेलने से बेल लेंगे, वरना आप लोग हाथों की मदद से भी इसको नरम कर सकते हैं इनकी साइड्स को, ठीक है।
और कोई छोटी सी बोतल का आप ढक्कन ले लें और उसको उस दरमियान में से उसके होल कर लें ताकि उसको डोनट की शक्ल बन जाए।
हाँ बिल्कुल, देखिए बिल्कुल ज़बरदस्त से हमारे यहाँ पे डोनट की एक शेप बन गई है।
देखिए जी, बहुत मज़ेदार सी हमारे डोनट की शेप बन गई है, ऐसे ही साइड पर रखते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं चॉकलेट मेल्ट का प्रोसेस, ठीक है। पानी रख लेंगे, उसके बॉयल होने तक का वेट करेंगे, फिर हम ये इसके ऊपर रखेंगे। तो यहाँ पे बॉयल आना शुरू हो गया था, देख सकते हैं बबल्स आ गई थी। तो अब हम इस चॉकलेट वाले बाउल को इसके ऊपर रख देते हैं।
अभी हम डबल बॉयलर कर रहे हैं ताकि हमारी चॉकलेट जो है वो ज़्यादा अभी ख़राब ना हो। इसे हम हल्के हल्के चम्मच से जो है वो मेल्ट करेंगे। और
तो यहाँ पे इस स्टेज पर जो है वो मेल्ट होना शुरू हो गई थी। तो हमने यहाँ पर जो है ना इसकी जो ये क्लॉट्स बन रहे हैं, गुठलियाँ बन रही हैं इसकी, तो ये हमने इसकी ख़त्म करनी है। तो उस
और टी तीन टीस्पून जो है हमने ऑयल के लेने के इसमें मिक्स कर देने हैं।
हाँ, तो उसके लिए हम जो है ऑयल इसके अंदर ऐड करके जो है उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये बहुत ही लिक्विडी सा बन जाए और बहुत मज़े का बन जाए, ठीक है। तो अब हम इसको थोड़ा नरम नरम से हम इसको चॉकलेट को अपनी कर लेंगे, ठीक है।
ये आप देख सकते हैं तकरीबन हमारे ये मेल्ट हो ही गई है। अब हम इसको फ्राई करते हैं। हमने बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में इसको नहीं डालना, हल्के ऑयल में इसको डालना है। तब जब हम इसके देखें ये हमारा अच्छी तरह से राइज़ हो गया तो ये देखें हमारे अच्छी तरीके से ये फूलने शुरू हो गए हैं।
ये यहाँ पे फूलने शुरू हो गए हैं, बिल्कुल यहाँ पे ज़बरदस्त से फूलने शुरू हो गए हैं। तो अब हम इनको क्या करते हैं, निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर डिफरेंट साइज़ के हमने बना लिए थे। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। हमारे डोनट्स को हम थोड़ी देर जो है वो साइड पे ठंडा कर लेंगे और तब तक हमारी चॉकलेट भी रेडी हो गई थी, उसको भी हम ठंडा कर लेंगे। फिर हम चॉकलेट के अंदर डिप करेंगे उसको, ठीक है। ये देखें यहाँ पे मैंने डिश आउट कर लिया था, यहाँ पे एक साइड पे प्लेट में मैंने इसको रख लिया था।
और ये देखें हमारा कितना खूबसूरत गोल्डन कलर आया है। आपने इससे ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना वरना वो अच्छे नहीं लगेंगे।
हम्म, तो यहाँ पे हमारी चॉकलेट भी जो थी वो तैयार हो गई थी। तो अब हम क्या करते हैं, इसको इसके अंदर डिप कर लेते हैं, ठीक है। अच्छे से हमने इसको डिप कर लेना है और फिर एक एक करके हमने साइड पे रखते जाना है इनको, ठीक है। और अच्छे से आप इसके ऊपर कोई ना कोई चीज़ लगा सकते हैं, चोको चिप्स भी लगा सकते हैं, स्प्रिंकल्स भी लगा सकते हैं, एक अच्छे डेकोर के लिए आप कुछ भी कर सकते हैं इसके ऊपर, ठीक है। कंडेंस मिल्क भी लगा सकते हैं आप इसके ऊपर। तो अब मैं इसके ऊपर जो है वो स्प्रिंकल लगा लेती हूँ।
हाँ जी, ये देखें आप, ये आप, ये आपकी मर्ज़ी है, आप इस पर बेशक जो भी चीज़ लगाना चाहें, जैसे आप सेटिंग करना चाहें, जो आपके बच्चे ज़्यादा शौक़ से पसंद करते हैं।
खाना पसंद करते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पे हमारे मज़ेदार से सॉफ्ट सॉफ्ट से डोनट जो हैं वो बेकरी स्टाइल के तैयार हो गए हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।